कहा राजा भोज और कहा गंगू तेली। ये कहावत आप सबने कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो सुनी होगी, लेकिन कभी सोचा है कि कौन है भैया ये राजा भोज और कौन है ये गंगू तेली? नहीं सोचा? चलो कोई बात नहीं, आज सोच लेते हैं और जान भी लेते हैं कि कौन है भैया राजा भोज और क्या है ये राजा भोज और गंगू तेली की कहानी। मध्य भारत के मालवा रीजन में एक डायनासिटी रूल किया करती थी। इस डायनासिटी का नाम था परमरा डायनासिटी और 1010 कॉमन एरा में इस डायनासिटी के जो राजा थे उनका नाम था राजा भोज। इनका एम्पायर नॉर्थ में चित्तौड़ से लेकर साउथ में अपर कोंकण तक और वेस्ट में साबरमती रिवर से लेकर ईस्ट में विदिशा तक फैला हुआ था। कहा जाता है कि राजा भोज जब छोटे थे तो उनको काफी ज्यादा सरदर्द हुआ करता था। इनके सरदर्द का इलाज करने उज्जैन से दो बहुत ही अच्छे विद्वान सर्जन्स को बुलाया गया। इन सर्जन्स ने उनको मोहचूर्ण नाम का एक एनेस्थेटिक यानी बेहोश करने वाला पाउडर दिया। बेहोश करने के बाद उनके क्रैनियल बोन को खोलकर उसमें से एक ट्यूमर को निकाला गया। देखिए, सर्जरी वो भी ट्यूमर निकालने वाली, उन दिनों थोड़ी चौंका देने वाली लगती है, लेकिन कुछ मैन रिटन स्क्रिप्ट्स ये कहते हैं कि 600 बीसी में भारत में एक सुश्रुता नाम के ऋषि हुआ करते थे, जिनको कई लोग फाउंडिंग फादर ऑफ सर्जरी कहते हैं। इनके बारे में किसी और दिन बात करेंगे, लेकिन कहने का मतलब यह है कि हो सकता है कि सर्जरी हुई हो या जो भी है, कुछ कह नहीं सकते। खैर, चलिए आते हैं राजा भोज पे। तो राजा भोज की बात हम कर क्यों रहे हैं? ऐसा क्या किया था उन्होंने? कोई बड़ी लड़ाई जीती थी? किसी इन्वेडर को मार भगाया था? या फिर कोई बड़े-बड़े मॉन्यूमेंट स्ट्रक्चर बनाए थे? किताबों में तो कुछ नहीं लिखा है। क्या किया क्या था उन्होंने? बता रहा हूं भाई, लेकिन उससे पहले प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजिए और वो जो छोटी सी घंटी या घंटा जो भी है उसको दबा दीजिए ताकि ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। राजा भोज एक ऐसे राजा थे जिनके राज्य में शिक्षा सबके लिए थी। ऐसा कोई इंसान नहीं था जिसको शिक्षा से वंचित रखा जाता था, और ऐसा इसलिए था क्योंकि राजा भोज स्वयं शिक्षा में बड़ी रुचि रखते थे। Religion, astrology, Ayurveda, grammar, architecture, science, art, Natyashastra, music, yoga shastra, philosophy, political science, ऐसे कई सब्जेक्ट्स का इनको ज्ञान था।
हमारी तो एक दो विषय पढ़ने में ही शरीर से आत्मा निकल जाती है। ये तो एकदम गजब के इंसान थे। आज के टाइम होते तो आईएएस पक्का निकाल लेते। इन्होंने इन सारे सब्जेक्ट्स पर चौरासी ग्रंथ लिखे हैं। यही नहीं, इन्होंने काफी अच्छे लेक्स, डैम्स, सिटीज का कंस्ट्रक्शन करवाया। कहा जाता है कि 11th century में राजा भोज ने भोपाल सिटी को स्थापित किया। कई सारे शिव मंदिर बनाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, जिसमें से एक बहुत फेमस है मध्य प्रदेश का भोजेश्वर मंदिर। जब शिव मंदिर और हिस्ट्री की बात होती है तो एक मंदिर का नाम दिमाग में आ ही जाता है, गुजरात का सोमनाथ मंदिर। इस मंदिर का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इसका थोड़ा सा रिलेशन राजा भोज के साथ है। इसका एकदम क्लियर एविडेंस नहीं है, लेकिन उदयपुर प्रशस्ति जो कि एक इंस्क्रिप्शन है, इंस्क्रिप्शन यानी शिलालेख, वो दावा करती है कि भोजा ने तुरुष्कास, तुरुष्कास ये संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब है टर्क्स, इनको युद्ध में हराया था। कुछ अकाउंट्स ये कहते हैं कि भोजा के सैनिकों ने गाजनीवाद से रिलेटेड कुछ फॉरेन इन्वेडर्स को मार भगाया था। मिडिवल पीरियड के हिस्टोरियंस का कहना है कि महमूद गाजनी अक्सर सोमनाथ मंदिर को लूटकर बिना टाइम वेस्ट किए भाग जाया करता था, क्योंकि उसे पता था कि यहाँ पर एक परम देव करके शक्तिशाली राजा है जो मेरे मंदिर लूटने के कार्य को लेकर बहुत क्रोधित है। इस राजा से अगर पाला पड़ गया तो भैया ऊपर की टिकट पक्की है। मॉडर्न हिस्टोरियंस परम देव को ही राजा भोज बताते हैं, क्योंकि राजा भोज को एक टाइटल दिया गया था, परमेश्वरा परमा भट्टाराखा, यानी परमरा देवा। तो इनके अकॉर्डिंग हो सकता है कि जिस परम देव का जिक्र किया गया है वो राजा भोज ही है। अपनी बुद्धिमत्ता, साहस, कविताओं और शिक्षा के प्रति प्रेम की वजह से इनको the poet king, the philosophical king और the scholar king कहा जाता है। तो ये थी राजा भोज को लेकर कुछ इंटरेस्टिंग बातें। चलिए अब जल्दी से जान लेते हैं इस कहा राजा भोज और कहा गंगू तेली कहावत के पीछे की कहानी। तो मैं जब ये कहावत सुनता था, मुझे ऐसा लगता था कि शायद कोई राजा होगा, कोई तेल बेचने वाला होगा और दोनों के बीच में कुछ झगड़ा या गड़बड़ हुई होगी, इसलिए ऐसी कहावत बन गई। लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें जो गंगू तेली शब्द है, इसको पहले गांगाए तेलंग कहा जाता था। कहा राजा भोज और कहा गांगाए तेलंग। लेकिन कौन है ये गांगाए तेलंग?
<laughs> तो उस समय दक्षिण भारत में दो राजा हुआ करते थे। एक का नाम था गांगा कालाचूरी नरेश और दूसरे का नाम था चालुका नरेश तिलैया। एक दिन दोनों ने मिलकर राजा भोज के कैपिटल धार पर हमला किया, लेकिन बेचारे दोनों राजाओं को भोजा ने हार का स्वाद चखा दिया और उन्हें खाली हाथ वापस जाना पड़ा। इस पर धार के जो लोग थे वो बड़े खुश हुए और दोनों राजाओं का मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे, कहा राजा भोज और कहा गांगाई तेलंग। अब यही गांगाई तेलंग का बन गया गंगू तेली। उम्मीद है इस वीडियो से आपको भारत के इतिहास के बारे में कुछ नई बातें जानने मिली होगी। तो यार बस फिर लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you for listening. जय हिंद।